बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तुम और आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल मसालेदार चनों की Recipe लेके आया हूँ। ये दिखने में जितने चटपटे और मज़ेदार लग रहे हैं, यकीन करें खाने में इंशाल्लाह खाने वाले के होश उड़ जाएंगे और वो आपसे बार बार डिमांड करेगा कि यही मसालेदार चने आप दोबारा बनाएं। Recipe बहुत आसान है, लेकिन इसमें बहुत से स्टेप्स हैं जिनको आपको अच्छे से डीपली जानना है। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, चने यहाँ पे कम से कम आपने आठ घंटे भिगो के रखने हैं, ठीक है। ये इसलिए ज़रूरी नहीं है कि चने इससे गल जाते हैं, इससे टेस्ट डेवलप होता है, ठीक है। तो ये देखें, ये मैंने आठ घंटे पहले भिगो के रखे थे और ये देखें अंदर तक जो चने की दाल है वो भी पानी से भरी हुई है, ठीक है। फिर मैं आपको बता दूं, चनों को भिगोया इसलिए नहीं चाहता कि वो जल्दी गल जाए, ये टेस्ट जो है उसको डेवलप करते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ इसके जो फ़ायदे होते हैं, विटामिन्स होते हैं, वो भी जो है दोबारा से रीएक्टिवेट हो जाते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हमें खूबसूरत सी कढ़ाई चाहिए, चनों को हम इसमें ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम ऐड कर देंगे इसमें पानी, ठीक है। इस Recipe में दो गलतियां हैं जो हर दूसरा बंदा करता है और उन दो गलतियों की वजह से चने की Recipe का बेड़ा गर्क हो जाता है। वो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा, ध्यान से आपने उन स्टेप्स को, उन चीज़ों को देखना है, ठीक है। चलें जी, इसमें ऐड कर दिया है मैंने चार से पाँच कप पानी के, डेढ़ कप मैंने चने लिए थे, ठीक है। यहाँ पे हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और इसको बॉयल होने के लिए रख देंगे। अब चलते हैं Recipe की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही खूबसूरत हमारे पास चार मीडियम साइज़ के छोटे साइज़ के प्याज हैं। अब इनको आपने बहुत ज़्यादा नहीं काटना, सिंपल से तीन से चार इसके आप टुकड़े कर दें इस तरह से, बहुत आसानी से हो जाएंगे। आज की Recipe की खास बात एक ये भी है कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा खपना नहीं पड़ेगा, बहुत ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगी, ठीक है। अदरक का टुकड़ा है तकरीबन डेढ़ इंच का, इसको भी काट देंगे। और टमाटर है हमारे पास, टमाटर की भी कटिंग कर देते हैं। ये लीजिए, इस Recipe में ना जो चीज़ ख़ास है जिसका आपको मज़ा आने वाला है वो है मसाला, ठीक है। तो मसाले की आप देख लीजिएगा किस तरह से तैयारी होती है। हरी मिर्चें चार हैं, दो टमाटर हैं, प्याज चार हैं। इन सब चीज़ों को हम करते हैं साइड पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी प्यारी सी कढ़ाई लेंगे और हाफ कप इसमें हम लेंगे कुकिंग ऑयल का, ठीक हो गया। अब यहाँ पे हमने तरतीब का ख्याल रखना है, ठीक है। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लहसुन ऐड करेंगे। आपको पता है लहसुन के मामले में मैं कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। मैं आपको बता दूं, हर दस में से पाँच लोगों की जो हांडी होती है उसमें से कच्चे लहसुन की स्मेल आती होती है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना होता है। जब इसके ऊपर कलर आ जाएगा ना लहसुन के ऊपर, ठीक है, तब इसमें हमने प्याज और टमाटर ऐड कर देने हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि प्याज और टमाटर में बहुत पानी होता है, ये लहसुन की स्मेल को दूर नहीं होने देता। खाली ऑयल में जब लहसुन पकता है तो स्मेल दूर हो जाती है। तो यहाँ पे हम इसको पकाएंगे जब तक ये नरम नहीं हो जाते। ये देखें जो प्याज हैं वो ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं और जो टमाटर वो भी नरम हो चुके हैं। एंड पे इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे, ठीक है।
अब पहली अहम बात जो लोग गलती करते हैं वो कौन सी है मैं आपको बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसाले कौन से इसमें नहीं जाने। लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून ऐड करेंगे और अगली चीज़ हल्दी हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे और साथ इसमें नमक ऐड कर देंगे वन टीस्पून, हाफ़ टी स्पून चनों में था। यहाँ पे आपने कोई गरम मसाला पिसा हुआ हो, पाउडर हो या खड़ा हो, कुछ भी ऐड आपने नहीं करना। क्यों नहीं करना? चने का टेस्ट बहुत डार्क होता है, जैसे कि पाए का टेस्ट होता है, ठीक है। ब्लैक चने का टेस्ट बहुत डार्क होता है। इसके अंदर अगर आपने कोई गरम मसाला भारी से टेस्ट का ऐड कर दिया ना, इसके टोटल टेस्ट का बेड़ा गर्क हो जाना है, ठीक है। अगर आप पहले डालते थे तो एक दफ़ा आपने मेरे कहने पे ना डाल के ये काम करना है। फ्लेम को मैंने लो करके इनको मसाले को ज़रा ठंडा कर लिया। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेता हूँ, ठीक है। आपको ये गलती समझ आ गई जो नॉर्मली लोग करते हैं, इसमें खड़े मसाले या गरम मसाले ऐड करते हैं, वो आपने नहीं करने। चलें जी, दूसरी तरफ चने, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कितने आपने गलाने हैं, ठीक है। मैं आपको एक चना पकड़ के बताता हूँ। ये देखें, ये बिल्कुल मक्खन की तरह होने चाहिए। ये देखें, मैं आपको फिर से आपको एक और करके दिखाता हूँ। अच्छा, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करेंगे। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से भी इनाम होता है। और अगर पहले से कर लिया है तो थैंक यू सो मच। अब ये गलती है जो दूसरी लोग करते हैं, ये जो इसकी यखनी है, ये जो इसकी ज़िंदगी है, ये जो इसके विटामिन है, इसको ज़ाया कर देते हैं। हम नहीं करेंगे, कैसे मैं आपको बताता हूँ। तो ये लीजिए, मसाला जिसको हमने पीसने के लिए निकाल लिया था उसको मैंने पीस लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं पीसा, बस नॉर्मल सा पीस लिया, ठीक है। अब हम यहाँ पे इस मसाले की करेंगे भुनाई और बहुत ही जल्द आप इसमें ऑयल जो है वो मिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे हम जो कमाल करेंगे जिससे मसाला बहुत ही टेस्टी हो जाएगा और चनों में भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा, वो क्या है? वो ये कि उन चनों में जो यखनी में पड़े हुए हैं मैंने खाली चने निकालनी हैं, ठीक है। यखनी मैंने नहीं निकाली, सिर्फ चने निकाल के इसमें ऐड कर दूंगा और यहाँ पे मैं इसकी अच्छी भली लंबी चौड़ी भुनाई करूँगा दस से पंद्रह मिनट की, ठीक है। इस दौरान अगर आपको लगे मसाला जल रहा है, थोड़ा सा पानी ऐड कर दें, यखनी ऐड कर दें, पर बारह से पंद्रह मिनट खुला डुला आपने इसकी भुनाई करनी है। इससे चनों में टेस्ट चला जाता है अंदर तक, मसाला भी मलाई जैसा हो जाता है, टेस्टी हो जाता है। चलें जी, अब यहाँ पे जो यखनी बची थी हम इसी में ऐड करेंगे। ये गलती लोग करते हैं, इस यखनी को ज़ाया कर देते हैं। इसमें विटामिन्स है, इसमें टेस्ट है, इसमें खुशबू है, इसमें सभी कुछ है, ठीक है। हम इसको ज़ाया नहीं करेंगे। अब यहाँ पे कुछ लोग इसको शोरबे वाला बनाते हैं, लेकिन हम शोरबे वाला नहीं बनाएंगे, ठीक है। हम इसको हाई फ्लेम के ऊपर ड्राई कर लेंगे। देखें ऑयल ऊपर आ जाएगा और इसकी बहुत ही शानदार आपको लुक मिल जाएगी ब्लैक चनों की, ठीक है। मेरे चैनल पे अल्हम्दुलिल्लाह पंद्रह से बीस तरह के ब्लैक चने, पंद्रह से बीस तरह के वाइट चने हैं जिनको आप देख सकते हैं, सभी डिफरेंट अंदाज़ों से, तरीक़ों से है। तो यहाँ पे देखिए शानदार सा जो पानी है वो ड्राई हो चुका है, मसाले में एक शाइन आ चुकी है। जब शाइन आ जाए, पानी ड्राई हो जाए, तब इसके ऊपर हम धनिए को ऐड करेंगे और उसके बाद आपने फाइनल लुक को मिस नहीं करनी, बहुत मज़ा आने वाला है। इसकी करते हैं मिक्सिंग और आपको दिखाता हूँ अच्छी लाइट में फाइनल लुक कैसी आती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो उसने हमारे हाथों में, हमारे खानों में तो मेरे प्यार।
black chana masala, black चने की Recipe तैयार है। इसी तरह यमी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए, क्विक एंड Easy Recipes के लिए, पाकिस्तानी स्ट्रीट फूड रेसिपीज़ के लिए, सालन रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।